Gujarat Titans के खिलाफ आईपीएल दो हज़ार तेईस के प्लेऑफ का पहला क्वालिफायर मुकाबला खेलने उतरी चेन्नई सुपर किंग्स ने अपने होम ग्राउंड पर इस मुकाबले में शानदार जीत हासिल करने के साथ आईपीएल के इतिहास में दसवीं बार फाइनल में अपनी जगह बनाई है। चेन्नई सुपर किंग्स की टीम महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में साल दो हज़ार आठ से आईपीएल खेल रही है। ऐसे में टीम ने चौदह बार सीजन खेला है और उनमें से दस बार टीम ने क्वालिफाई करके फाइनल में अपनी जगह बनाई है। इसके अलावा गुजरात टाइटंस के खिलाफ हुए मुकाबले में भी टीम का शानदार प्रदर्शन रहा। पहले बल्लेबाजों के दम पर और बाद में गेंदबाजी के दम पर टीम ने इस मुकाबले में जीत हासिल कर ली। पंद्रह रनों से जीत हासिल करने के साथ टीम ने गुजरात टाइटंस को इस मुकाबले में ऑल आउट किया और साथ ही फाइनल में अपनी जगह बना ली। अब टीम अट्ठाईस मई को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में फाइनल मुकाबला खेलेगी। इसके अलावा इस मुकाबले की बात करें तो मुकाबले के बाद का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। वायरल वीडियो में महेंद्र सिंह धोनी की बेटी जीवा धोनी नजर आई। जीवा धोनी की बात करें तो वह मैदान पर अपने पिता को सपोर्ट करने के लिए हर वक्त मौजूद रहती हैं। अपनी मां साक्षी धोनी के साथ वह स्टैंड से ही अपने पिता को चीयर करते हुए, अपनी टीम को चीयर करते हुए नजर आती हैं। जब महेंद्र सिंह धोनी बल्लेबाजी करने के लिए उतरे तब भी जीवा वहां मौजूद रही। उन्होंने लगातार तालियां भी बजाई, लेकिन जब धोनी एक रन पर आउट होकर पवेलियन लौटे तब वह थोड़ी सी निराश भी नजर आई। लेकिन अंत में उनके पिता की टीम यानी कि चेन्नई की टीम की जीत हो गई और टीम फाइनल में पहुंच गई। इसके बाद महेंद्र सिंह धोनी मैदान पर मौजूद थे। जीवा धोनी उस दौरान किसी व्यक्ति के साथ मैदान पर गई और उन्होंने सीधा जाते ही अपने पिता को गले लगा लिया। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया और ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत और साथ ही प्यारा वीडियो वायरल है, जिसे फैंस काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। आपको बता दें कि जीवा धोनी लगातार अपने पिता को सपोर्ट करने के लिए मैदान पर मौजूद रहती हैं और कई बार पहले भी वह मैदान पर आकर के सीधा अपने पिता को गले लगाती हैं। एक पुराना वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था और अब गुजरात टाइटंस के खिलाफ खेले गए मुकाबले के बाद का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिसने फैंस का ध्यान अपनी ओर खींच लिया और ये वाकई बहुत प्यारा वीडियो है, इसे आप ज़रूर देखिए। आपकी जो कुछ राय है कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।